हेलो दोस्तों, मेरा नाम जोती है और आप देख रहे हैं जोती एक्स्प्लेंड तभी उनकी तरफ एक तीर आता है, जो आरपार हो जाता है अभी वो सिच्वेशन को समझें भी नहीं होते कि एक और तीर आता है जो सोफी की आँख ही वहें निकाल देता है और ओन्दा स्पोर्ट सोफी मर जाती है उसे देखकर ब्रेंट वहां से भाग जाता है इतनी दिर में एलक्स भी वहां पर आ जाती है तब द्री फिंगर सोफी की आँख खा रहा होता है उसे देखकर वो फोरण वहें पर छुप जाती है इतनी दिर में ट्रे भी कुछ लकणिया लेकर वहां पर आ जाता है वो थ्रीफींगर उस पर भी अटैक कर देता है वो किसी तरह अपनी जान बचा कर जंगल की तरभ भागता है लेकिन थ्रीफिंगर उससे भी पकड़ के मार देता है और Brent भी इन नूर्टिन्स के ट्रैप में फसकर उनका शिकार बन जाता है और उन फ्रेंड्स में अब सिर्फ एलेक्सी जिन्दा बशती है। इसके बाद वेस्ट वर्जिनिया की जेल को दिखाया जाता है। जहां पर कुछ कैदियों को लेकर दूसरी जेल में ट्रांसफर करना था। और ये जमादारी तीन पुलिस ऑफिसर्स को दी दी थी। वो टोटल कैदी पांच थी। जिन में एक था जैविस जो माफिय और्गनाइजेशन का हैड था। और ये सब कुछ उसी के लिए हो रहा था। उनकर ट्रांसफर दो हफते बाद होना था। लेकिन पुलिस को ये पता चलता है कि जैविस के आद में रास्ते में बस को हाइजेक कर सकते हैं। और वो जैविस को छुड़वा कर ले जाएंगे। और ये ही वज़ा है कि उन्होंने एमर्जनसी ट्रांसफर प्लैन किया। और साथ में उपना रूट भी चेंज करते हैं। और उनका नया रूट वो खतरनाक वे था। यानि पेपर मिल वो वो सब कैदियों को बस में बिठाकर वहां से चल पढ़ते हैं। रास्ते में वो एक पुलिस स्टेशन पर स्टॉप करते हैं। और वहां पर उन्हें शेरिफकार और डैप्यूटी लेन मिलते हैं। और वहें हमें थ्री डोस भी दिखाया जाता है। जो थ्री फिंगर का नेफ्य है। प्रेशनogn में कुछ देर रासक्राब और वो और जो फेपर मिल रोड बर चशा जबते हैं। पेपर मिल रोट पर चड़ते ही ट्रक उनका पीछा करने लग जाता है और वो थ्री फिंगर होता है वो ट्रक के टायर में रेजर वायर फशा कर उसे पंक्चार कर देता है जिससी वो बस पंड्रोल से बाहिर हो जाती है और रोट से नीचे गिव जाती है थ्री फिंगर ट्रक से उतर कर उन्हें भूतने जाता है लेकिन उस वक्त और उन्हें पर हमला नहीं करता। पुलिस ओफिसर ने सब कैदियों को बाहर निकालता है और इसी दुरान मौके का फायदा उठाकर जैविस उसे गन चीन लेता है। और तभी पीछे से पुलिस ओफिसर प्रैसलो आकर जैविस पर अपने गन तान देता है। लेकिन इससे पहले कि वो कुछ कर सकता एक चाकू आकर सीधा उसकी गर्दन में गुस जाता है। जिससे मौके पर ही उसकी मौत हो जाती है। सारे कैदी समझते हैं कि ये सब कुछ जैविस की आदमी कर रही है। और तभी जैविस पर भी तीरों की वारिश होना शुरू हो जाती है। जिससे वो फोरन समझ जाते हैं ये जैविस की आदमी तो नहीं कर सकती। जैविस नेट को कहता है कि वो सब की हकड़ियों को खोल दे जिस पर नेट उसे जवाब देता है कि चाबी तो बस के अंदर ही रह गई है और बस को पूरी तरह आग लग चुकी थी और वो किसी में टाइम ब्लास्ट हो सकती थी एक पुलिस ओफिसर वाइल्टर भी बस के अंदर ही होता है और जब नेट चाबियां ले बस में जाता है तो वो बिल gelecek वकट पर वाइल्टर को वहाँ से निकाल लीता है नेट जो चाबियां लेकर आया था, वो बिलकुल बेकार हो चुकी थी लेकिन फिर भी जैविज उसे नहीं मारता क्योंकि उसे पता होता है कि सिरफ नेट ही है जो उन्हें इस जंगल से निकाल सकता है और तभी वो लोग आगे बढ़ते हैं और जाडियों में से एक लड़की बाहें निकलती है जो नेट पर अटेक कर देती है और वो लड़की एलेक्स थी वो उन्हें बताती है कि यहाँ पर एक म्यूटन रहता है जो लोगों को मारने के बाद उन्हें खा लेता है यकिन कोई भी उसकी बात पर ये केन नहीं कर रहा था हलांकि वो राफ्टिंग के बारे में भी बता चुकी थी जिस पर जैविज उसे उनकी लोकेशन तक लेकर जाने का कहता है उसका बात करने का अंदास रिक्वेस्टिंग बिल्कुल भी नहीं था और वो उन्हें वहीं दे जाती है और रास्ते में उन्हें एक बस मिटते हैं जो बिल्कुल पंटी हुई होती है जो पीछे से लॉक थी जैविज नेट को उसके कैप चेक करने के लिए भीजता है और वहाँ पर उसे उसकी चावी और एक बंदूक मिल जाती है और वो गन वो वाल्टर को दे देता है और जब वो वैन को चेक करते हैं वो देखते हैं कि वो पैसों से भरी हुई है इतने पैसे देखकर वो सब हैरान हो जाते हैं और जैविज उने दो दो बैक उठा कर वहाँ से जाने को कहता है और सब लोग दो बैक उठा लेते हैं लेकिन वैल्टर जखमी था और वो बैक उठा नहीं सकता था जिसपर जैविज उसे जबरदस्ती बैक उठाने के लिए कहता है और मौका देखकर वैल्टे जैविज को शूट करने लगता है लेकिन बदकिस्मिती से उसमें गोलिया नहीं होती लेकिन इस बात के लिए जैविज उसे माफी नहीं देता वो सीधा उसके सर में गोली मार देता इस पर नेट कुछ भी नहीं कर सकता था क्योंकि वो मजबूर था पिर जैविज सब को आगे बढ़ने को कहता है और सब से आगे एलेक्स होती है क्योंकि वो ही उन सब को रास्ता बता रही थी जलते हैं उसे हुए उसका पाऊं एक ट्रैप पर आ जाता है लेकिन नेट जल्दी से उसे बचा लेता और वो ट्रैप वो ही था जो त्री डोस ने सैट अप किया था और वो ही चुपकर बैटा हुआ था तब ही वो ही निकल कर बाहिर आ जाता है और उन पर अटैक कर देता है लेकिन जैविज उससे गूली मार कर नीचे गिरा देता है एलेक्स उन्हें बताती है कि ये वो म्योटन नहीं है इस पर जैविज को एक आईडिया आता है और वो थ्री फिंगर के लिए को एक लो छोड़ कर आगे बढ़ता है आगे बढ़ते हुए उन्हें कोई चीज लटकी हुए नजर आती है जिसे जैविज पकड़ लेता है जिस पर विली फोरण समझ जाता है कि ये उनके लिए बचाया गया एक ट्रैप है और वो जैविज को आगे रके लितर उसे बचा लेता है क्योंगे ऐसा करने से विली उनके चिन से अलग हो जाता है और वो आसानी से आगे बढ़ जाते है दोसरे तरफ पुलिस टेशन में डिब्यूटरी लेन को दो दिन पहले मिसिंग हुए चार स्टूरंट्स की लेड मिल जाती है और शेरिफ के पास नेट की अभी कोई कॉल भी नहीं आई थी जिससे वो काफी फिकरमंद होता है वो सोचता है कि शायद उनकी बस को किसी ने हाइजक कर लिया है और वो लोगों को ढूनने जाता है और लेन उन कॉलिस स्टूडर्स को ढूनने जाती है दूसरी तरह वो सब एक पुराने केबन में पुहो जाते हैं जहां पर कुछ टूल्स उने मिलते हैं और वो उसकी मदद से अपने जंजीरों को कार देते हैं वो थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो वहाँ पर क्रीफिंगर का ट्रॉक होता है हलांकि उन सब को पता होता है कि ये उनके लिए बिचाया गया एक ट्रॉक है लेकिन फिर भी जैवी जबरदस्ती एक कैदी क्राफ फॉर्ट को आगे बेचता है जैसे ही वो थ्रीफिंगर के ट्रॉक के पास जाता है त्रीफिंगर उसे रेजर वायर में फसाग कर ट्रॉक को वहां से ले जाता है और ट्रॉक को सड़क पर ले जाकर पूरी स्पीड से क्राफ फॉर्ट को सड़क पर घसीटता है और वो इतनी शिदत से घसीटता है कि जब तक कि वो मर ना जाए पीछे से मौका देखकर फ्लर्ड जैविस पर हमला कर देता है और तब एलक्स और नेट वहाँ से भाग जाते हैं जैविस फ्लर्ड को इतना मारता है कि वो अदमरा हो जाता है एक और कैदी उसे वहाँ पर वैसे ही चोड़ कर चले जाते हैं उस बस पर पहुँचकर सारी इंफॉर्मिशन को आगे ट्रांसफर कर देता है ये करने के बाद वो अपने डॉप को लेकर नेट को डूनने जंगल में चला जाता है ब्रेंडन जैविस को कहता है कि उन्हें पैसों को यहीं छोड़कर नेट को डूनना चाहिए जैविस उसकी बाद माल लेता है और पैसे को कुछ टाइम के लिए वहीं पर छोड़ देता है और आखिरकार वो नेट को डून लेते हैं जैविस उसे मारना ही वाला होता है कि नेट उसे बताता है कि यहाँ पर एक वाच्ट आवर है जहां से हम वो किसी से कॉंटक्ट कर सकते हैं जैविस उसे आकरी मुका देता है और फिर वो उसे वहाँ पर लेकर जाता है और जैसे ही वो सब वहाँ पर पहुँचते हैं वो देखते हैं कि वाच्ट आवर जलकर बुरी तरह राख हो चुका और इसे उन तेनों म्योटन भायों ने जला दिया था वहाँ पर कुछ ना मिलने पर जैविस नेट को शूट करनी लगता है लेकिन बिल्कुल सही टाइम पर शेरिफ का डॉब उसे पकड़ लेता है शेरिफ खुद भी ठीक वक्त पर वहाँ पर पहुंच जाता है और उन्हें वहाँ से ले जाता है लेकिन तब भी थ्री फिंगर रक्त पर बैटा हुआ एक बाला नीचे पहनता है जो सीधा शेरिफ के मुँ में गुश जाता है और आर पार हो जाता है जिससे फॉरन जैविस शेरिफ की गन को चीन लेता है और नेट को फिर से गन पॉइंट पर लाकर से ओर्डर देता है और फिर वो अपना सारा पैसा लेने के लिए वापिस जाता है लेकिन फ्लर्ड सारा कैश लेकर वहाँ से भाग रहा होता है और तब ही जैविस को उसकी आवाज आ जाती है और वो flood की तरफ बढ़ता है लेकिन इससे पहले ही three finger molotov है कर flood को जिला देता है और उसके साथ सारे पैसरी जल जाते हैं वो सब वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं लेकिन फिर से three finger का ट्रॉक उनके सामने आ जाता है और इस मरत्बा जैविस एलेक्स को स्ट्रॉक के सामने फैंक देता है और वो एलेक्स को लेकर ही वहाँ से चला जाता है नेट उसे बचाने के लिए जाने लगता है लेकिन जैविस उसे पकड़ लीता है और अभी उसे शूर करने ही वाला होता है ब्रेंडन उसे मार कर बिहोश कर दीता और वो दोनों उसे वही पर छोड़ कर अपने अपने रास्ते पर चल पते हैं थ्री फिंगर एलेक्स को लेकर अपने घर में जा कर बान दीता है और वही पर हमें जैबिटी लेन की बॉड़ी भी मिलती है क्योंकि इससे पहले थ्री फिंगर उसे भी पकड़ कर मार चुका था ब्रेंडन वहां से भाग रहा हुता है और इतने ली दिर में जैबिटी वहां पर आकर उसे मार कर बेहोश कर दीता है वो आगे बढ़ने लगता है, तभी थ्री फिंगर वहाँ पर पहुँच जाता है, और उन दोनों की बहुत बड़ी लड़ाई होती है, जैविस थ्री फिंगर को इतना मारता है, कि उसकी शकल ही बिगार दीता है, और उसका फेज इतना बुरा बन जाता है, कि वो पहचान में नहीं आता है, पहने से भी जाता है, लेकिन लास्ट में थ्री फिंगर ही जैविस पर बारी पर जाता है, वो उसकी खोपड़ी खोल कर उसका दिमाग खा लेता है, और अपनी जीत को सैलिब्रेट करता है, नेट को शेरिफ का डॉग मिल जाता है, जो उसे ऐलिक्स के पास ल कलने लगते हैं, लेकिन थ्री फिंगर वहां आकर उन पर हमला कर देता, थ्री फिंगर नेट को मारने ही वाला होता है, कि तभी एलेक्स वो ही लकडी जिस पर थ्री डोस का सर रखा था, वो थ्री फिंगर को पीछे से मारती है, उसके इंदर घुसा कर उसे मार देती है, और और वो दोनों उसका ट्रक लेकर वहां से चल पड़ते हैं लेकिन थ्रीफिंगर अभी मरा नहीं होता और वो फिर से उनकी ट्रक के सामने आ जाता है और उनकी ट्रक पर चड़ जाता है वो नेट को पकड़ लेता है जिस से उनका ट्रॉक बेकाबू हो जाता है और वो सीधा जाकर द्रक्त पर लगता है और ट्रक्त में आग लग जाती है और इतनी दिर में ब्रेंडर में वहाँ पर पहुँच जाता है और उन दोनों को ट्रक्त से बाहर निकाल लेता है लेकिन थ्री फिंगर इतनी असानी से तो उनकी जान व्लक्षनेवरा नहीं था और वो फिर से नेट को पकड़ लेता है लेकिन इस मरतबा नेट उसी का टूल पकड़ के इसमें गुसा देता है और उसे स्ट्रॉंग करने के लिए वो उसे ट्रॉक पर भी दे मारता है और नेट और अलेक्स की जान बच जाग दिया लेकिन कुछ दिम बात नेट पैसो के लालच में दुबारा वहां पर आता है लेकिन कोई पीछे से उसको मार देता है और वो कोई और नहीं ब्रैंडन था जिस पर बिलीव करके उसने उसे रिहा कर दिया था प्रेंडन वो पैसे उठा लेता है लेकिन तब भी एक और म्यूटन बहां पहुंच जाता है और उससे भी मार देता है और किसी को भी नहीं पता चल सका कि वो म्यूटन कोन है और आज तक ये सवाल बंद कर ही रहा और इसके साथ ही मुझी एंड हो जाती है ऐसे ही कहानियां देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले आप देख सके धन्यवाद